किसान भाई, अगर आप खीरा खेती करते हैं या तो पहले कर चुके हैं तो एक चीज़ आप गौर कीजिए कि खीरा एक ऐसा फसल है, एक ऐसा इसका जो ग्रोथ होता है वो खाद के बिना बिल्कुल नहीं होता है। आपको शुरू में दिखेगा कि अच्छा ग्रोथ हो रहा है, लेकिन जैसे ही उसमें पोषक तत्व देना आप डाल देंगे, मतलब ड्रिप के द्वारा अगर खाद डालना छोड़ देते हैं तो उसका ग्रोथ बिल्कुल से रुक जाता है। कई प्रकार का रोग आने लगता है, या फल जो होता है फल ठेरा होने लगता है, फल सूखने लगता है। मतलब खीरा फसल में पोषक तत्व का, निर्धारित पोषक तत्व का होना बहुत ही अनिवार्य है। पोषक तत्व का मैनेजमेंट करना बहुत ही जरूरी होता है। तो आज का यह वीडियो खीरा में पोषक तत्व का निर्धारण से संबंधित है। हम इसमें आपको बताएंगे कि खीरा जब हम बीज का बुआई करते हैं उस समय क्या करना रहता है और कौन कौन सा खाद डालना रहता है, उसी के बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। अगर आप खीरा खेती करते हैं या खीरा खेती करना चाह रहे हैं तो यह वीडियो शुरू से अंत तक देखिए, आपको बहुत ही अच्छा जानकारी मिल जाएगा। चूँकि मैं पिछले बार खीरा लगाया था बरसात के समय में, आपका सितंबर अक्टूबर में, तो मैं खुद उसको ऑब्जर्व किया हूँ, खुद देखा हूँ कि उसमें कौन कौन सा पोषक तत्व का ज़रूरत होता है और कितने मात्रा में ज़रूरत होता है। देखिए, हम सबसे पहले शुरुआत कर देते हैं आपका बेसल का। बेसल में जो है, जैसे आपका नाली बन जाता है, ये देखिए नाली बन चुका है और इसमें चल रहा है आपका, अभी हम बेसल डोज डलवा चुके हैं। देखिए ये खाद आपको दिख रहा होगा। तो इसमें आपको इसमें सबसे शुरुआत आपको देखना है कि डीएपी, देखिए किसी भी फसल के लिए डीएपी बहुत ही जरूरी होता है। डीएपी आपका कोई भी कंपनी का, अच्छे कंपनी का लीजिएगा, जिसमें कि आपका छियालीस प्रतिशत फास्फोरस और अठारह प्रतिशत नाइट्रोजन रहता है। ये बेसल डोज के लिए सबसे ज़रूरत होता है। तो एक एकड़ के लिए मैं आपको रिकमेंडेड करूंगा कि कम से कम दो बोरा जरूर लीजिएगा, दो बोरा से अधिक मत लीजिएगा, डेढ़ से दो बोरा, मतलब मान लीजिए एक कुंटल डीएपी आपको एक एकड़ के लिए पर्याप्त होता है। ठीक, एक एकड़ डीएपी डीएपी के साथ आप क्या कीजिए, तीस किलो पोटास ले लीजिए, म्यूरेट ऑफ पोटास, जिसमें कि साठ प्रतिशत पोटास रहता है। तीस किलो पोटास ले लीजिए, अनिवार्य है, इसको देना ही देना है। इसके साथ अगर आप चाहते हैं तो माइक्रो न्यूट्रिएंट मार्केट में देखें अलग अलग कंपनी का मिलता है, जैसे जिपमाइट हो गया, उसमें आपको कैल्शियम मिल जाता है, मैग्नीशियम मिल जाता है, आयरन मिल जाता है, सल्फर मिल जाता है। इस तरह का जो तत्व रहता है माइक्रो न्यूट्रिएंट, उसको आप उसके साथ 25 से 30 किलो मिला मिला सकते हैं, मतलब एक एकड़ में 25 से 30 किलो। इसके बाद आप देखिएगा मार्केट में भी आया है एक आपका मिलता है पुडमी नाम से, पुडमी नाम से आता है, जो कि आपका या तो अलग अलग कंपनी देखिए जो ऑर्गेनिक मैटर रहता है कुल मिला के, या तो कार्बन नाम से कार्बन भी मिलता है, उसको भी आप निर्धारित मात्रा में उसके साथ मिला सकते हैं। मतलब अगर चाहे एडिशनल रूप से जो ऑर्गेनिक मैटर के लिए आप उसको दे सकते हैं। उसके बाद जो होता है सबसे महत्वपूर्ण होता है गोबर। गोबर खाद देना बिल्कुल जरूरी होता है। देखिए जैसे कि इस साइड में आपको दिखाऊंगा, हम अभी दे ही रहे हैं।
गोबर को क्या करना है, लगभग आपको दो महीना पहले गोबर जब जहाँ से भी लाते हैं तो गोबर हो गया तो जैसे बकरी का जो खाद होता है या भेड़ा का खाद होता है उसको ला के दो महीना तक कम से कम स्टॉक रहेगा। दो महीना आप ढक के पुआल से ढक के उसमें सिंचाई करते रहे हफ्ते में एक आध बार, तो नरम रहेगा और वो अच्छे से डिकम्पोज होता है। उसके बाद क्या करना आपको, पहले तो आपको रासायनिक उर्वरक जो मिलाए थे, जो मिक्सिंग किए थे फर्टिलाइजर, उसको डालना है और उसके ऊपर आपको गोबर को इस तरह से डाल देना है। डालने के बाद वो क्या करना है, आपको अच्छे से उसको समतल कर, माने मिट्टी को ढक देना है। और ढकना ऐसा है, देखिए ये जैसे हो गया, इस तरह से ढके जहाँ जहाँ ढेला है समतल इसको थोड़ा सा कर देना है। बराबर करेंगे तो क्या होगा, दो पौधा जब यहाँ लगाएंगे तो दोनों पौधा का समान रूप से पोषक तत्व मिलेगा। तो इस प्रकार से देखिए बेसल डोज आपका कंप्लीट हो जाता है। बेसल डोज कंप्लीट होता है तो इसके बाद आप लेटरल बिछाएंगे, लेटरल बिछा के मल्चिंग बिछाएंगे, मल्चिंग में छेद करेंगे। फिर मल्चिंग का जो जहाँ से पानी निकलता है नोजल, वहाँ से उसके साइड में दो पौधा दो बीज लगाइएगा, एक नोजल के साइड में दो बीज, मतलब पर्याप्त मात्रा में कम से कम एक एकड़ में आप कम से कम चालीस पैकेट चार सौ ग्राम तक बीज आपका लगेगा। जितना अच्छा बीज लगेगा, हो सकता है कि मान लीजिए एक आध पौधा मिस्टेक होता है तो पौधा आपका बिल्कुल मतलब पतला हो जाता है, दूर दूर हो जाता है। इसीलिए ज़्यादा लगाएंगे, भले आपको मतलब बीज की मात्रा ज़्यादा लगे तो उत्पादन भी आपका ज़्यादा होगा। अब जैसे बीज का अंकुरण होता है, अंकुरण होने के आठ से दस दिन बाद आपको पहला स्प्रे जो करना है, आपको आप स्प्रे भी कर सकते हैं तो इसके साथ भी चला सकते हैं, ड्रिप के साथ चला सकते हैं, एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस, जिसमें कि नाइट्रोजन उन्नीस प्रतिशत, फास्फोरस उन्नीस प्रतिशत और पोटास उन्नीस प्रतिशत। इसका जो पहला खाद है उसको चलाना है। चलाने के दूसरे दिन बाद आपको कोई भी ह्यूमिक एसिड, जैसे हम इंडोमेजिक का इस्तेमाल करते हैं, उसको एक, एक एकड़ में एक किलो आपको ड्रिप के द्वारा चलाना है। इसके बाद क्या करना है आपको, उसके दूसरे दिन में आपको क्या करना है, बारह इकसठ को चलाना है, जिसमें कि नाइट्रोजन बारह प्रतिशत, फास्फोरस इकसठ प्रतिशत। इस समय फास्फोरस की मात्रा को बढ़ा देना है ताकि पौधे में अच्छे से ब्रांचिंग हो। इसके बाद अलग अलग तरीके, अलग अलग न्यूट्रिएंट हम इस्तेमाल करते रहते हैं, बारह इकसठ, जी तेरह जीरो पैंतालीस, फल आता है तो जीरो जीरो पचास, ये चलते रहेगा। लेकिन बेसल डोज और पौधा का जो आठ से दस दिन तक है, यहाँ तक आपको ऐसा काम करना है। अगर आप यह पहले भी करते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर पहले नहीं करते थे, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और बाकी दोस्तों और किसानों में इसको शेयर भी कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।